आप देख रहे हैं अभी मैं राकेश भिया के साथ हूँ भी आप यहां क्या कर रहे हैं अभी यहां कहां है आप उन से जगा में हैं यह हल्दी पहार है यह पहार तो निजर नहीं आ रहा है दूर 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 आश्याना देखे पहार आपको पहारी पहार है देखे वह देखे कि अभी मैं राकेश विया के साथ हूं हल्दिया पहार में आपको भी आहां कि यह हमारा हल्दी पाहर है यह चोटी सी गाहं है जगहा जगहा पे जो है आपको घर मिलेका यह आपको अग। यह पहार पे आपको दूर दूर तक आदमी नहीं मिलेगा यह पहार एक हिंसक जानवर की गर है आपको यहां बहुत सारा देखने लाएक जगह है यह पडियागरन की दिया हुआ यह हमारा जहारखंड है और जहारखंड पे आपको ऐसा ऐसा पहार बहुत सारा आपको हम दिख हाई आपको बस current है यहां लोग रहते 懇ए नहीं है डोन में क्या रहें अब देखे चारों तरफ पहाड़ी पहार इस जनकर जहार पेर पौधा आपको यही देखने को मिलेगा पत्थर की दर्शन देखिए कि इतना बड़ा बड़ा पत्थर मिलेगा यहां पर अगर आपको कोई दिक्कत कर दे तो कोई दिखने वाला नहीं है यहां पर को यहां हम सब को जो है बहुत सारा औसुविधा का सामना करना पड़ता है अग安क मेडिकल परता है तो हम सब को मैडिकल पहुंचाने के लिए कोई नहीं आता है दूसरी और यहां पईदल जाने की ही रास्ता है है यहां मोटर गारी अईसला कुछ blood अ प्राक्रित का बहुत ही अधुत नजारह आप लोग देख रहे हैं। लाइन नहीं लोगों को पितना प्रॉब्लम होता होगा यहां पर लाइन का व्योस्ता है लेकिन घर देखें तो पूल मेर आ रहा हमें वह आपस जा रहे हैं नीचे यहां पर गारी चाहना बहुत ही मुश्किल है प्रोड ही नहीं है वहर खावर चुरिक है अचारो तरह आपको जंगल ही जंगल नजर आएगा अब देख सकते हैं हमें अभी तक एक भी आदमी नजर नहीं आया है इसके बारे में क्या कह नहीं रहा है यहां पर बस एक ही घर दो ही घर करकर कर जो पढ़िया जन जाती है वह आपना जीवन गुजार बसर कर रहा और फल जाके आपको हल्दिगर गाओं भी है माजो हाइस्ट कुल तक आपको मिलेगा आगी जाके यहां से हल्दिगर गाओं है जो आपको हाइस्टूlles मथ्विद्ध्दाला है और आदिवासी गाओं है संथाली गाओं यह आपको पहड़िया गाओं मिलेगा अगे Ned about जन बाइक स सारा हिंसक जानबर भी आपको मिल सकता है आपको एक से एक बढ़िया बढ़िया साप का दर्शन हो सकता है एक से एक हिंसक जानबर आपको कई परकार के हिंसक जानबर भालू बंदर इस सब भी आपको मिल सकता है यहां पर जब हम लोग वापस आ रहे थे तो एक सिक्षिका औ कि आगे में गाउं है पहार के ऊपर लगभब 40 परिवार वहां पे रहते हैं उनके बारे में मैं आपको अगले वीडियो में जानकारी दूंगा सब के लिए मैं आपसे माफी चाहता हूं अब हम लोग वापस जा रहे हैं आप लोग वीडियो कैसा लगा हम जो को जरूर बताईएगा कॉमेंट करके जवाब देजिएगा ताके आप कुछ कहना चाहते हैं हाँ देखें यहां हमारा परकृतिक का यह बहुत बड़ा समपदा है यहां अगर आदमी एकेले आ जाए अगर पहार में किस तरह बाउग जाए तो उसका हिम्मत नहीं होता कि जल्दी निकल जाए अच्छो अच्छो आदमी का परी तकलिफ होता है यहां पर हम लोग अभी वापत घर जा रहे हैं अब तो हम लोगों ने पुरा हर्दिया गाउ हर्दिया पहार पहार दिरस जिखाया आप लोगको कैसा लगा बताईएगा वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्स्क्राइब कीजिए कोमेंट करके बताईए आप लोगको वीडियो कैसा लगा